अगर जानकारी अच्छी लगती है तो जानकारी को लाइक कीजिएगा और साथ में RS news channel को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को जरूर दबाइएगा ताकि आप भी cricket की तमाम जानकारियों से अपडेटेड रह सकें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RS news के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिरकार दूसरे T20 मुकाबले में रोहित शर्मा कौन से महारिकॉर्ड तोड़ने वाले हैं। तो आप लोग बने रहना हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। और हाँ, अगर आप भी रोहित शर्मा को एक महान खिलाड़ी मानते हैं तो अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि भारत और बांग्लादेश के बीच में 3 मैचों की T20 श्रृंखला चल रही है और इसका पहला match बांग्लादेशी cricket टीम ने 7 विकेट से अपने नाम कर लिया है। हालांकि दूसरा T20 मुकाबला जो होने वाला है अब वो 7 नवंबर को राजकोट के मैदान पर भारतीय समय अनुसार शाम को 7 बजे से खेला जाएगा। तो ऐसे में रोहित शर्मा के पास इस match में मौका होने वाला है कि वो कई सारे रिकॉर्ड अपने नाम कर लें। तो आइए चलिए अब जानते हैं एक एक करके इन सभी रिकॉर्डों के बारे में। दोस्तों जो पहला रिकॉर्ड है वो ये हो सकता है कि रोहित शर्मा बन सकते हैं ऐसे नंबर 1 भारतीय बल्लेबाज। जैसे कि आप सभी को पता है कि T20 match में भारतीय टीम के सलामी बल्लेबाज और इस T20 series में कप्तान रोहित शर्मा के निशाने पर छक्कों के रिकॉर्ड हमेशा से ही चलते आ रहे हैं। तो ऐसे में वो एक महा रिकॉर्ड बना सकते हैं। अगर वो दूसरे T20 मुकाबले में 8 छक्के लगाने में कामयाब होते हैं या फिर उससे ज्यादा लगा देते हैं तो वो अंतर्राष्ट्रीय cricket में 400 से ज्यादा छक्के लगाने वाले भारत के नंबर 1 बल्लेबाज बन जाएंगे। मतलब कि आज से पहले कोई भी 400 छक्कों का आंकड़ा भारतीय खिलाड़ी पार नहीं कर सका है। तो एक रिकॉर्ड तो वो ये बना सकते हैं। और इसी के साथ T20 में अगर वो 7 छक्के लगा देते हैं तो वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सबसे ज्यादा छक्के लगाने के मामले में न्यूजीलैंड के महान बल्लेबाज ब्रेंडन मैकुलम को पीछे छोड़ सकते हैं। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रोहित शर्मा ने अभी कुल 392 छक्के लगाए हैं और सर्वाधिक छक्के लगाने के मामले में वह चौथे पायदान पर मौजूद हैं, जबकि ब्रेंडन मैकुलम ने 398 छक्के लगाए हैं और वो इस लिस्ट में तीसरे स्थान पर मौजूद हैं। तो जिसके चलते रोहित शर्मा के पास मौका होगा ब्रेंडन मैकुलम जैसे खतरनाक बल्लेबाज को पीछे करने का। और वहीं आप लोग यहाँ पे लिस्ट को भी देख सकते हैं कि पहले स्थान पर chris gayle बने हुए हैं जिन्होंने कुल मिलाकर 534 छक्के लगाए हैं। दूसरे स्थान पर पाकिस्तान के पूर्व कप्तान शाहिद अफरीदी का नाम आता है जिन्होंने 476 छक्के लगाए हैं। तो अब आप लोगों को क्या लगता है, क्या रोहित शर्मा अगले T20 मुकाबले में 8 या फिर उससे ज्यादा छक्के लगाने में कामयाब हो पाएंगे या फिर नहीं? आप लोग हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके राय बताइएगा अपनी। और हमें उम्मीद है कि आप लोगों को दिखाई गई ये जानकारी जरूर अच्छी लगी होगी। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप वगैरह पे शेयर करना मत भूलना। और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को जरूर दबाइएगा, जिससे कि आप भी cricket की तमाम जानकारियों से हमेशा अपडेटेड रह सके। मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।